जैसी लचमन बोले सब हसल लगे, सब लोगों ने भोजन किया, कुतत पूस तस्मी को बरायत लोटी, बरायत लोटने के बाद में चारो बहुओं को घर में ग्रह प्रवेश करवाया, दसरत जी अपनी रानियों से बोले हैं के है रानियों, यह हमारे घर में जो बहुओं हैं यह बहुओं ने यह बेटी हैं, इन बेटियों की ऐसे रक्षा करना, जैसे आँख का पलक आँख की रक्षा करता है, कहा है कि महराज जैसी आपकी अग्या, भाई वेनों, आज भी हम कहते हैं कि हमारे घर में आए तो सीता जैसी बहुओं आए, वो माता है मैंने हाथ उठा जो सीता जैसी बहुओं पाना चाहते हैं, हाथ उठा दो कितने लोग हो जो सीता जैसी बहुओं चाहते हैं, हाथ उठाओ, उठाओ कोई चाहता कि नहीं, कैसी चाहते हैं, सुपड़ जैसे, जो सीता जैसी बहुओं चाहते हो, वो हाथ उठादे, पूरा नहीं तो थोड़ पूटना चाहती है देखिए आपको बात बतना चाहरे है कि सीता जैसी बहु पाने के लिए पहले तुम्हें बनना पड़ाएगा कॉसल्या क्या बनना पड़ेगा कॉसल्या तुम कॉसल्या बनोगी नहीं पक्का मालूम है बहु आजाएगी सफेद बार वेगे तो बहु को सामने पहुँचेगी लालवाली डाई लेके बहु बेटा अमाई लालवाली डाई कते है चस्म लगाए को उन्टोपला डार के बहु के आँगे पहुँचियों फैसन करके तो बहु सीता कांब तो सूपड खाऊजे है वो भाईया लोग आथ उठाएंगे जो राम जैसा पुत्र चाते हैं हाथ उठा दो कितने लोग हो भाईया लोग तो बहुत जादा है राम जैसा पुत्र चाते हैं लेकिन भाईयो ध्यार रखना राम जैसे पुत्र को पाने के लिए पहले तुम्हें दसरत बनना पड़ेगा, क्या बनना पड़ेगा, दसरत, और दसरत, सौ में दोचार ही बन सकत, सबना है बन सकत, क्योंकि मुंडी इल्ले लगी, आँखों से दिखाई नहीं दे रहा है, माल की नहीं छोड़ूगा, बजार करने के लिए जाते हैं, साइकल चलती नहीं है, बिर भी जोला टांग लेते, बजार करने के लिए मैं ही जाऊँगा, अब कुछ लोग ही है, सोच रहे होगे, कि तुम कथा काना ही, कि मालकी छुडवाना ही, तो हम सभी से निवेदन करना चा मतलब लंबाई मैं, तो महारा जूता लड़के के पैर में बनने लगे, तो सारी जुम्मेदारिया नहीं, कुछ जुम्मेदारिया बेटा को सौप देनी चाहिए, अब आप लोग ये भी सोचते होगे, कि जुम्मेदारिया दे दे, वो सराप जाए के पीए, तो भाई वेन ध्यार रगना सराप पीने वाले इंसान को कोई रोग नहीं पाएगा, आप जुम्मेदारी दो या न दो, अगर तुम जुम्मेदारी दोगे, सराप पीने बाला होगा, तब भी पीएगा, और नहीं जुम्मेदारी दोगे, तब भी पीएगा, अगर तुम पैसे दोगे, ठीक हैं नहीं दोगे तो चुरा के लेके जाएगा ये सरावी की आदत हुआ करती है सरावी के सामने तुम फल रख दो फल नहीं खाएगा सरावी के आगे तुम रवड़ी रख दो रवड़ी नहीं काएगा सरावी को 2-4 बोतले लेके दे दे हूं 2-4 बोतल 2 मिलिट में पी जाएगा तुक कहना चाहूंगी कि बिगड़ने वाले इंसान को कोई सुधार नहीं सकता और सुधरने वाले इंसान को कोई बिगार नहीं सकता इसलिए भाई वह उन्हों सभी संवेदन है कि जब बच्चे समझदार हो जाए तो उन्हें कुछ जुम्मेदारियां सोफ देनी चाहिए महराज दसरत ने आज अपनी पत्नियों से अपनी पत्रानियों सिका है ये बहुए नहीं है ये बेटियों के समान है और प्यारी भाई बेनों धर्ब की बेटी एक बहु हुआ करती है बहु को कभी अपने घर में लेकर की बहु और बेटी में फर्क नहीं करना चाहिए लेकिन आज मैं अपनी आँखों से देखती हूँ कि सासे जो हुआ करती है वो वेटी को वेटी समझती और बहु को बहु समझती और तभी मैंने देखा अपनी आखों से के बहु भी ऐसी आती है के सास को कभी सास का दर्जा नहीं देती इसलिए सभी से निवेदन है कि एक मा को आप छोड़ करके आई हो दूसरी मा तुमारे सामने है जिसम उस मा से तुमने इतना प्रेम नहीं किया उतना इस मा से प्रेम करिएगा क्योंकि उस मा मी तुमें 18 साल तक रखा और ये मा तु तुमें पूरी जिन्दगी अपने साथ रखेगी इसलिए इस उस मा का भी खयाल रखो लेकिन इस मा का भी साथ साथ में खयाल रखो बोलिये वाके भी हलाले की